अरे सावित्री बहन, तुम कहाँ हो? अरे बिमला तू, मैं रसोई का काम कर रही थी। आ बैठ। क्या कहा तुम रसोई का काम कर रही हो? तुम्हारी बहू मायके गई है क्या? आजकल की बहुएँ ससुराल में रहना ही नहीं चाहती हैं। जब देखो तब मायके को भागती रहती हैं। अरे बहन, कैसा जमाना आ गया है। मेरे जमाने में तो ससुराल को ही सब कुछ समझते थे हम लोग। अरे बिमला बहन, सांस तो ले ले जरा। बोलना चालू करती है तो चुप ही नहीं लेती है, बोलती जाती है, बोलती जाती है। कम से कम सामने वाले को भी बोलने का अवसर दे। अरे बोल, मैंने कब मना किया है? मैं तो बस पूछ ही रही थी। मेरी बहू कहीं नहीं गई है, अपने घर में है, समझी तू? अरे मैं तो समझ गई, तू कब समझेगी? अगर तेरी बहू घर पर है तो तू रसोई का काम क्यों कर रही है? अरे बहू की तबीयत ठीक नहीं है, बहू को बुखार है, तो मैंने कहा तू आराम कर, मैं खाना बना लेती हूँ। अरे नाटक कर रही होगी तेरी बहू, ताकि काम ना करना पड़े। बहू का शरीर तबे जैसे तप रहा है, तू कह रही है कि वो नाटक कर रही है। अच्छा वो सच में बीमार है तो भी तू कब तक उसकी सेवा करेगी? उसको मायके भेज दे, पता नहीं कब तक ठीक होगी। मायके चली जाएगी तो उसके माँ बाप उसकी सेवा कर देंगे। अरे बीमार बहू किस काम की? तुझे भी आराम रहेगा और उसके माँ बाप उसका इलाज भी करा देंगे, खर्चा भी कर देंगे और देखभाल भी कर देंगे। तू इस उम्र में कब तक उसकी सेवा करेगी? ये क्या कह रही है? जब तक बहू ठीक रहे तो ससुराल का काम करे, जब बीमार पड़ जाए तो उसे मायके भेज दो। कैसी सोच है तेरी? तू करना अपनी बहू के साथ ऐसा, मैं तो नहीं कर सकती। तो तू कर, इस उम्र में काम करना तुझे अच्छा लगता है, तेरी उम्र है काम करने की। मैं तो चली, तू अपनी बीमार बहू को पाल। अरे ये बिमला भी ना, इसका दिमाग खराब हो गया है, ऐसा कोई कहता है? बेचारी मेरी बहू सारा दिन मेरी आगे पीछे घूमती रहती है, मम्मी जी ये बना दूं, मम्मी जी ये कर दूं, और आज बीमार है तो मैं उसका साथ छोड़ दूं? मैं माँ हूँ, कसाई नहीं हूँ। अरे बिमला आ बैठ, मैं रामायण देख रही थी। कोई काम तो है नहीं, सारा काम तो बहू कर लेती है, मुझे तो कोई काम करने ही नहीं देती है। तो मैंने सोचा रामायण देख लेती हूँ। तू बता कैसे आना हुआ तेरा? अरे वो सावित्री, मैं तेरे घर प्याज मांगने आई हूँ। मेरी बेटी आई है, वो चीला खाना चाहती है। पड़ोस वाली सब्जी वाली दुकान बंद है आज, तो दो चार प्याज तू दे दे मुझे। अरे रेनू आई है, ठीक है, तो बच्चे भी आए होंगे। तू अकेली रहती है तो अच्छा है, कुछ दिनों के लिए तेरा मन लगा रहेगा। रेनू आई है तो अच्छी अच्छी डिश बना के खिलाएगी तुझे, मुझे मत भूल जाना। अरे सावित्री, वो कहाँ डिश बना के खिलाएगी, मेरी बेटी बीमार है, मुझे ही उसकी सेवा करनी पड़ेगी। बीमारी की हालत में उसके ससुराल वाले यहाँ पटक के चले गए हैं। कैसे लोग हैं कि जब तक बहू सेवा करे तब तक घर में रहे, और जब बीमार पड़ जाए तो मायके भेज दो। तो क्या हुआ बिमला, तू कर ले उसकी सेवा। अरे कैसे कुछ नहीं हुआ, मेरी बेटी जब तक ठीक थी तो नौकरों जैसे काम कराते थे उससे, लेकिन जब वो बीमार हुई तो उसे यहाँ पटक गए। ऐसा कोई करता है? कैसे बेशरम लोग हैं, ऐसा करते हुए उन्हें शर्म नहीं आई।
अरे बिमला, तेरे विचार और तेरे समधियों के विचार एक। अरे बीमार बहू किस कामकी, क्यों रखे वो अपने घर में? भेज दिया तेरे पास। तू अब खर्चा भी कर, सेवा भी कर, और जब ठीक हो जाएगी तो वो लोग आके ले जाएँगे।
अरे सावित्री, तू ऐसा कैसे कह सकती है मेरी बेटी के बारे में? वो मेरी बेटी है, तू सोच भी कैसे सकती है? तेरी ऐसी बात सुन के मुझे बहुत दुख हुआ है। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तू मेरी बेटी के बारे में ऐसे विचार रखेगी। तू मेरी सहेली है।
क्यों बिमला, तुझे याद नहीं है मेरी बहू बीमार थी तो तूने ऐसे ही शब्द कहे थे उसके लिए, और ऐसे ही बुरा लगा होगा उसे भी। तूने सोचा था?
अरे वो तो तेरी बहू है, मेरी बेटी है। तू मेरी बेटी के बारे में बोल रही है, मैंने तो तेरी बहू के बारे में बोला था।
अरे तेरे मन में बहू और बेटी में भेद होगा, मेरे मन में नहीं है। मेरे मन में मैं बेटी और बहू को एक समान रखती हूँ, समझी तू? तू अपने विचार बदल, नहीं जिस दिन तेरी बहू आएगी उस दिन बहुत मुश्किल होगी तेरे लिए। और हाँ, मेरे विचार ऐसे नहीं हैं, मैं ऐसा कभी सोच भी नहीं सकती हूँ। तुझे सबक सिखाने के लिए ही मैंने ऐसे शब्द बोले हैं।
हाँ आंटी जी, मम्मी बिल्कुल सही कह रही हैं। इंसान को वो बात नहीं बोलनी चाहिए, खुद के लिए पसंद ना हो। हाँ बहू, तू सही कह रही है, मुझे माफ़ कर दे, मेरे ही विचार ऐसे थे, मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए था। अच्छा हुआ तुम लोगों ने मेरी आंखें खोल दी, नहीं मैं ऐसे विचार से अपना ही घर बर्बाद कर लेती।